PCC मतलब कि Police Clearance Certificate क्या होता है, इसका क्या इस्तेमाल है और ये आखिर किस तरीके से apply kiya jata है और इसका जो है किन लोगों को ज़रूरत पड़ता है PCC के लिए। दोस्तों आज के इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करने वाले हैं Police Clearance Certificate PCC के बारे में कि बेसिकली इसका क्या इस्तेमाल है और ये किस तरीके से आप इसे हासिल कर सकते हैं और आखिर ये किस तरीके से आपके पासपोर्ट के साथ जुड़ा हुआ होता है और इन फ्यूचर इसका क्या इस्तेमाल है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे बता दूं कि PCC जनरली उन लोगों को कहा जाता है, उन लोगों को इशू किया जाता है जो कि लॉन्ग टर्म के लिए जो है इंडिया से बाहर जाने वाले हैं और वो किसी ऐसे काम के लिए जा रहे हैं, किसी ऐसे जॉब के लिए में जा रहे हैं जिसमें जो है उन्हें कम से कम जो है एक साल का उनका वीज़ा वहाँ पे लगना है। बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ होती हैं, स्पेशली खाड़ी देश लाइक दुबई हो गया, ओमान हो गया, मस्कट हो गया, कुवैत हो गया, यहाँ पे वो सभी कंपनी जब किसी को एम्प्लॉयमेंट वीज़ा देती है तो पहले जो है उनसे PCC की मांग करती है। बिना PCC के आपके पासपोर्ट के ऊपर जो है वहाँ का जो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा है वो नहीं लग पाता है। ऐसे में हम सभी को काफ़ी क्यूरियोसिटी होती है, काफ़ी जागरूकता होती है यार कि ये PCC होता क्या है और ये किन लोगों को बनवाना होता है। अब चूंकि हर किसी को तो PCC का इस्तेमाल है नहीं, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप कंप्लीट समझ जाएंगे कि PCC जो होता है Police Clearance Certificate, ये किन लोगों के लिए ज़रूरी होता है और किनको जो है बिल्कुल बनवाने की ज़रूरत नहीं होती है और इसका इस्तेमाल क्या है और ये क्यों किया जाता है। ठीक है, तो जैसे कि आप नाम में ही देख रहे होंगे PCC मतलब कि Police Clearance Certificate, मतलब ये कि आपको जो है पुलिस के द्वारा क्लियर सर्टिफिकेट दे दिया गया है। क्लियर सर्टिफिकेट का मतलब ये कि आपका जो है प्रॉपर छानबीन हो चुका है, आपका जो कैरेक्टर है आ, उसको भी वेरीफाई किया जा चुका है। कुल मिला जुला के ये कि भारत में आप किसी प्रकार के कोई डिफॉल्टर नहीं है। लेकिन पासपोर्ट बनवाते समय तो हमारा ऑलरेडी पुलिस वेरिफिकेशन हुआ था, वहाँ भी हमारा कैरेक्टर चेक हुआ था, वहाँ भी हमारा सारा डिटेल चेक किया गया था। उसके बावजूद फिर PCC की क्या ज़रूरत है। अब यहाँ पे मेन पेच जो है आपको समझने का यहीं से शुरू होता है। ठीक है, देखिए नॉर्मली हम सभी क्या होता है कि पासपोर्ट से बहुत सारे अलग-अलग हम अपना टूर प्लान कर सकते हैं। उसमें जो सबसे कॉमन होता है दोस्तों वो होता है टूरिज्म। टूरिज्म ट्रैवल, मतलब जिसको घूमने फिरने के मकसद से, घूमने फिरने के मकसद से जो लोग विदेश जाते हैं उनको क्या चाहिए होता है, टूरिस्ट वीज़ा। जिस देश में आप जा रहे हैं उसका टूरिस्ट वीज़ा आपको चाहिए होता है। और टूरिस्ट वीज़ा जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम हफ्ते, दस दिन, एक महीने का होता है। मतलब कहने का ये कि टूरिस्ट वीज़ा आपको तभी दिया जाता है जब आप इस बात से एग्री करते हैं कि आपका वीज़ा ख़त्म होने से पहले पहले आप भारत जो है वापस लौट आएंगे।
आप वहाँ रह नहीं सकते परमानेंटली। परमानेंटली मतलब ये कि आप ज़्यादा लंबे समय तक वहाँ नहीं रह सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से जाइए, आपको वीज़ा मिला, आप आराम से वहाँ घूमिए फिरिए आ जाइए। उदाहरण के तौर पे जैसे कि मेरे पास पासपोर्ट है और मुझे दुबई घूमने जाना है, तो मैं वीज़ा के लिए अप्लाई करूँगा दस दिन के वीज़ा के लिए, और मैं अपना टूर प्लान करूँगा आठ दिन का, ठीक है। मैं आज जाऊँगा, आठवें दिन तक वापस आ जाऊँगा, वहाँ पे रहूँगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि एक एक सिक्योरिटी हो गया वहाँ के गवर्नमेंट को कि भाई ये आ रहा है लेकिन ये वापस चला जाएगा घूम घाम के पैसे खर्च करके। लेकिन वहीं पे जब आपको एम्प्लॉयमेंट वीज़ा दिया जाता है किसी कंपनी के द्वारा इस शर्त पे कि आप यहाँ आएंगे और कम से कम दो साल तीन साल तक आप यहाँ रहेंगे, जब भी आपको पासपोर्ट के ऊपर जब आपका एम्प्लॉयमेंट वीज़ा लग जाता है तो भारत सरकार ये जानती है कि आप यहाँ से देश छोड़कर जा रहे हैं और आप कब वापस आएंगे इसका कोई भी ठीक ठिकाना नहीं है। अगर आपके पासपोर्ट पे टूरिस्ट वीज़ा लगा हुआ है तो सरकार बिल्कुल टेंशन फ्री है, इमिग्रेशन बिल्कुल टेंशन फ्री है कि आप जा रहे हो कहाँ जाओगे, फिर तो आना ही है हफ्ते दस दिन के अंदर। लेकिन वही जब आप टूरिस्ट वीज़ा, आप जब एम्प्लॉयमेंट वीज़ा के लिए जा रहे हैं तो आप कम से कम एक साल दो साल के भी पहले तो आने वाले नहीं हैं। अब देखिए यहाँ पे कहानी क्या है। जैसे कि मेरा पासपोर्ट जो है वो इशू हुआ था 2018 में, अगर मैं आपको दिखा सकूं, ठीक है, जैसे मैं बता रहा हूं, मेरा जो पासपोर्ट है वो 2018 में इशू हुआ था और अभी चल रहा है 2022, मतलब ये कि चार साल हो चुके हैं मेरे पासपोर्ट को अप्लाई किए हुए। चार साल पहले जो है मेरा पुलिस वेरिफिकेशन हुआ था, उस समय मेरे ऊपर तो कोई पुलिस केस नहीं था, तभी तो मतलब मेरा पासपोर्ट बन गया, ठीक है। उसमें मेरे ऊपर कोई भी क्रिमिनल चार्ज नहीं था, कहीं से भी कोर्ट का कोई भी नहीं था, मेरा बिल्कुल एकदम कैरेक्टर बिल्कुल सोने जैसा खरा था, ठीक है। लेकिन मान लेते हैं कि इन्हीं चार सालों के बीच में मैंने कुछ अपराध कर दिया, मैंने कोई क्राइम कर दिया, मेरे ऊपर कुछ एफआईआर वगैरह हो गई और मैं वांटेड हो गया, मतलब पुलिस मुझे ढूंढ रही है, मेरे ऊपर कोई जमानती वो है, तो, तो उस सूरत में मैं तो इसका मिसयूज भी कर सकता हूँ। मैं एम्प्लॉयमेंट वीज़ा लेकर दो साल के लिए विदेश बाहर, यहाँ की पुलिस मुझे ढूंढती रहेगी, मैं वहाँ मज़े कर रहा हूँ और यहाँ की पुलिस तो इतनी तेज़ है नहीं कि वो दुबई से मुझे पकड़ के ले आएगी, कुवैत से मुझे पकड़ के ले आएगी, समझ रहे हैं ना। वही अगर मेरे ऊपर कुछ एफआईआर वगैरह भी है तो मैं चलो ठीक है दस दिन के लिए दुबई से घूम कर आ जाता हूँ, क्या दिक्कत है। तो सरकार भी तो टेंशन फ्री है कि कहाँ जाएगा, वापस तो आएगा, इसके ऊपर कुछ चार्ज वगैरह है तो। लेकिन वही जब आपका चार साल पाँच साल हो जाता है, उस बीच में आपने क्या किया, उस बीच जो है आपका पासपोर्ट 2018 में बना था, अब आज 22 हो गया, इन चार सालों के बीच में आपने जो है कहीं आपका कुछ रिकॉर्ड गड़बड़ तो नहीं हुआ।
तो ये जो है वो कंपनियाँ जो आपको एम्प्लॉयमेंट वीज़ा देती हैं, वो इस बात को लेकर श्योर होना चाहती है कि आगे जाकर वो कोई कानूनी पचड़े में ना फंसे। ये जो बंदा आ रहा है बिल्कुल पाक साफ हो, कहीं से भी इसके ऊपर कोई भी क्रिमिनल चार्ज, चोरी, डकैती, मारपीट का वो ना हो। तो इसी चीज़ के लिए जो है आपको Police Clearance Certificate, आपको PCC करवाना होता है। जैसे कि अगर अभी मुझे जाना है दुबई एम्प्लॉयमेंट वीज़ा के लिए, तो मुझे एक एक महीने से पहले का जो है मुझे PCC करवाना होगा। और PCC में होता क्या है कि आपका पूरा रिकॉर्ड चेक होता है, ठीक है। जिस तरीके से आपका शुरुआत में जो पुलिस वेरिफिकेशन हुआ था ना पासपोर्ट बनवाते समय, याद कीजिए, तो ठीक से वही प्रक्रिया दोहराई जाएगी। आप वहाँ वहीं पे रह रहे हैं कि नहीं, ये भी चेक किया जाएगा। कहीं आप कोई फ्रॉडिया तो नहीं है कि आप कहीं और के पते के पासपोर्ट बनवा लिए थे, अब आपका वहाँ कोई पता ठिकाना ही नहीं है। तो पूरा एक एक चीज़ पे ना यहाँ पे फिर से जो है गहन विश्लेषण किया जाता है, पूर्ण रूप से आपका रिकॉर्ड चेक किया जाता है और उसके बाद ही आपको जो है PCC जो है वो इशू किया जाता है। बहुत सारे लोगों का PCC यहाँ पे फेल भी हो जाता है, नहीं दिया जाता है उनको, क्योंकि बीच में वो कुछ कांड कर चुके होते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों मकसद यही होता है कि उनका, अगर आप लंबे समय के लिए कहीं जा रहे हैं तो आप पूरा जो है अपना जो कैरेक्टर है वो साफ लेकर वहाँ पे जाएं। और जब वहाँ से आना ही है दस दिन में, तो फिर क्या ही ज़रूरत है फालतू में झमेले का। तो वहाँ की कंपनियाँ इस बात को लेकर श्योर होना चाहती हैं, उसी के लिए जो है ये PCC का नियम बनाया गया है। और अब दूसरी बात ये आती है कि यार PCC जो है ये किस तरीके से मिलता है, इसका क्या प्रोसेस है। तो इसका प्रोसेस बिल्कुल सिमिलर है पासपोर्ट की तरह। जिस तरीके से आपने पासपोर्ट के लिए ऑनलाइन apply किया था, यहाँ भी आपको PCC के लिए ऑनलाइन apply करना होगा। आपका जो है यहाँ पे अपॉइंटमेंट होता है जैसे पासपोर्ट के लिए हुआ था, और ठीक उसके बाद जो है आपका पुलिस वेरिफिकेशन मतलब PCC हो जाता है। तो सारी प्रक्रिया वही है। फीस यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये है, ज़्यादा नहीं है। तो इस तरीके से दोस्तों बहुत ही आसान भाषा में मेरी पूरी पूरी कोशिश रही कि आपको PCC के बारे में पूरा प्रॉपर समझा सकूं। आशा और उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा, ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो आपके अपने ही यूट्यूब चैनल passport helpline पे लेके आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।